चल रहा है Russia यूक्रेन वॉर में उसको तीन एंगल से समझेंगे। What is going on Ukraine, what is happening in Europe. European Union के अंदर कुछ देशों में राइट विंग की सरकारें बन रही हैं। एग्जाम्पल, अभी जो चुनाव हुए नीदरलैंड में, वहां पर पीवीवी की सरकार बनती हुई नजर आ रही है, जिसमें कि सबसे ज्यादा सीट जो है पीवीवी के पास है। वहां पर जो लीडर हैं गैरेट वाइल्डर्स, वो यूरोस्केप्टिसिज्म और यूरोस्केप्टिसिज्म यानी कि ईयू का जो सपोर्ट है यूक्रेन के लिए उसके पूरे समर्थक नहीं है। यूक्रेन को दिए जाने वाले वेपन और जो इकोनॉमिक सपोर्ट है वो इसके खिलाफ है। उनका कहना है कि सबसे पहले हमें अपने देश के बारे में सोचना होगा। साथ में वो एंटी इमिग्रेशन की बात कर रहे हैं और कुरान को बैन करने की बात कर रहे हैं। तो राइट विंग का एक राइज हमने यहां पर नीदरलैंड में देखा और उनको साथ दे रहे हैं एक और देश के लीडर, वो है हंगेरियन लीडर मिस्टर ओब्रान, और ऐसा ही सपोर्ट उन्हें मिल रहा है स्लोवाकिया से। तो यानी कि इन तीन देशों में अगर ये जो बातें उठ रही हैं कि यूक्रेन के प्रति जो कमिटमेंट है भाई वो हमारी तरफ से जाएगा नहीं, क्योंकि हमें सबसे पहले अपने खुद के देश के इंटरेस्ट के बारे में सोचना है, राइट। तो यानी कि एक तो ये गतिविधि चल रही है, दूसरा है यूक्रेन में जो अपडेट है, और तीसरा है यूएसए में क्या चल रहा है। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं आज 6 दिसंबर के दिन, तो आज जो यूएस की सेनेट है वहां पर 60 प्लस बिलियन डॉलर के आसपास का जो राहत पैकेज देने की बात है उस पर वोटिंग होने वाली है। लेकिन वो वोट तभी सफल होगा जब डेमोक्रेट के साथ साथ रिपब्लिकन पार्टी के मेंबर्स भी इस फैसले पर समर्थन देंगे। लेकिन वो लग नहीं रहा है देंगे, ऐसा लग रहा है। देखते हैं by the end of evening क्या होता है। अभी फिलहाल उसका पूरा बैकग्राउंड आप समझ लीजिए और क्या चल रहा है। तीसरा पार्ट है यूक्रेन, तो चलिए यूक्रेन वाले पार्ट से शुरू करते हैं। अभी हुआ क्या कि जो प्रेसिडेंट जेलेंस्की हैं उन्होंने एक लेटर इशू किया और कहा कि जो मिस्टर वेलेरी हैं, Valery is general of army of Ukraine, तो इनसे कहा कि एक तो आपके जो डेप्यूटी चीफ हैं उनको हम हटा रहे हैं, दूसरा इनसे कहा कि आप पॉलिटिक्स पे ध्यान मत दीजिए, केवल अपने काम पर ध्यान दीजिए, that you have to win this war. अब आप कहेंगे ठीक है, इसमें गलत क्या है? एक्चुअली कहा जा रहा है कि यहां पर इंटरनल फिशर्स नजर आ रहे हैं, यानी कि डिफेंस फोर्सेस के लीडर और प्रेसिडेंट उनकी आपस में नहीं बन रही है। तो आप मुझे बताइए, एक देश जो युद्ध पर है और ऐसे में जो उनके जनरल हैं वो अपने प्रेसिडेंट से ही अपोजिट डायरेक्शन में सोच रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि हालात जो है बदल सकते हैं? अब आप सोचेंगे मतलब what is the basis of this actually analysis? Basis ये है कि मिस्टर वेलेरी का अभी एक इंटरव्यू एसे की फॉर्म में द इकोनॉमिस्ट नामक न्यूज़पेपर में आया। उस न्यूज़पेपर में इस एसे में उन्होंने बताया कि देखो इस समय यूक्रेन और Russia की फोर्सेस स्टेलमेट सिचुएशन में लग रही हैं, कोई ब्रेक थ्रू दिख नहीं रहा है। इनका कहना है कि ऑलरेडी ऑटम सीजन, बारिश, मड, तो जो यूक्रेन की फोर्सेस हैं वो बेसिकली डिफेंस की सप्लाईज नहीं मिल रही हैं, और Russia और यूक्रेन दोनों के ही ड्रोन टेक्नोलॉजीज के through they are able to understand the position of other forces. तो ऐसे में फॉरवर्ड मूव कर, कर पाना लगभग ना के बराबर है। तो ये जो इनकी बात थी ये अब अलग अलग मीडिया ग्रुप्स ने इसको बेसिकली इस पर तुल देना स्टार्ट किया, जैसे कि न्यूयॉर्क टाइम्स। अब आप खुद जानते हैं कि जो वेस्टर्न मीडिया इवन मतलब न्यूयॉर्क टाइम्स है वो तो हमेशा यूक्रेन के फेवर में ही बात करेगा जैसा वो करता आ रहा है। लेकिन रिसेंट अपडेट ये है कि वो भी ये कह रहा है कि ऐसी सिचुएशन बन गई है कि जब अगर ये राहत पैकेज जो ईयू से मिलना है वो भी लगभग 57 बिलियन डॉलर के आसपास का और 60 प्लस बिलियन डॉलर के आसपास का जो यहां से मिलना है यूएस से, अगर ये नहीं मिलता तो ऐसे में यूक्रेन में बैठी सरकार के लिए सिचुएशन काफी क्रिटिकल हो जाएगी। तो अब अब आप कहेंगे तो इसमें जो जनरल साहब हैं उन्होंने गलत क्या किया है? एक्चुअली जेलेंस्की का कहना है कि अगर तुमने बता दिया है खुल के कि हम इस सिचुएशन में है कि हम आगे ही नहीं बढ़ सकते, तो मुझे बताइए जो यूएसए और ईयू की फोर्सेस हैं क्या वो हारने वाली ताकत पर दाव लगाएंगी? नहीं, कोई भी पैसा लगाता है तो जीतने वाली ताकत पर लगाता है। तो ऐसे में कहीं ऐसा ना हो कि जो अभी वोट होने वाली है उसमें गड़बड़ी हो जाए। तो आप कहेंगे बात तो लॉजिकल है मिस्टर जेलेंस्की की। साथ में इन्होंने कहा है जो मिस्टर वैलेरी हैं, जो जनरल हैं, कि आप जो गवर्नर्स हैं उनसे बातचीत नहीं रखेंगे, आप केवल अपने मिलिट्री ऑपरेशंस पर ही फोकस करेंगे। तो आप कहेंगे ठीक है, मतलब ये बात तो समझ में आती है कि ठीक है एक इंटरनल राइवलरी है, क्या इसके अलावा भी कुछ इंटरनल फिशर्स हैं जिससे यूक्रेन के प्रोस्पेक्ट्स हमें गड़बड़ लग रहे हैं? जी हाँ, एक और प्रोस्पेक्ट है। ये एक्चुअली एक अमेरिकन इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट है मिस्टर सेमर हर्ष। तो उन, उन्होंने एक रिपोर्ट जारी करी है। उनका ये कहना है कि जो मिस्टर वैलेरी हैं, जिनको आप यहां देख रहे हैं, इनकी सीक्रेट रूप से बातचीत चल रही है जनरल जर्मेसोव ऑफ Russia. आप कहेंगे बातचीत क्या चल रही है? इनका कहना है कि सीक्रेट पीस टॉक चल रही है। सीक्रेट पीस टॉक, तो अगर general of Ukrainian army having secret peace talk with general of Russian army, तो क्या चाहता है बीच में? तो उनका कहना है कि ऐसा हो सकता है मिस्टर वैलेरी को Russia ऑफर कर रहा हो कि आप जो है देख चुके हैं, दो साल होने वाले हैं, फरवरी 2022 से शुरू हुआ था युद्ध, तेईस जा चुका है, चौबीस आने वाला है, तो कब तक नुकसान झेलते रहोगे? ऐसा करो आप पीस स्टैब्लिश कराओ, जहां तक रशिया रशिया की फोर्सेस हैं वहां तक रशिया की फोर्सेस रहेंगी, प्लस अगर जनता को चाहिए कि हमें नेटो नेटो का पार्ट बनना है तो आप वहां पर डिक्टेटर बन जाओ, एक तरीके से अभी आप लीडर बन जाओ। और जो सेमो हर्ष हैं वो इस बात को कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि वो डिक्टेटर बनाना चाहेंगे, बेसिकली इनको राष्ट्रपति बनाना चाहेंगे, Russia बनाना चाहेगा, Russia ऑफर कर रहा है उनकी रिपोर्ट के अनुसार। और इससे होगा क्या कि अगर जनता कहेगी देखो यार ये तो हम हार गए, हमें मिला ही क्या, हमने टेरिटरी अपनी लूज कर दी Russia को, तो ऐसे में Russia का एक जो पॉइंट है उसमें ये कह रहा है कि जनता को खुश करने के लिए उनको कह दो कि चलो नेटो की मेंबरशिप आपको दिलवाएंगे।
तो आप कहोगे सर ऐसा कैसे हो सकता है? How can Mister Putin accept a wolf in backyard? NATO is like a wolf for Russia ना, कि यार अपने बैकयार्ड में ही नेटो की फोर्सेस। तो सेमर हर्ष का कहना है कि इसमें जो एक पॉइंट होगा वो ये होगा कि यूक्रेन नेटो का मेंबर बन जाए, लेकिन नेटो का एक भी बेस यूक्रेन में नहीं होगा। ये एक कंडीशन पर बातें चल रही हैं। तो आपको लगेगा वाकई दिक्कत तो चल रही है। प्लस एक और सर्वे रिपोर्ट का कहना है मिस्टर जेलेंस्की की जो अप्रूवल रेटिंग है वो 65% गिर गई है। तो इससे पता लगा कि all is not good for Mister Zelensky. आगे बढ़ते हैं, इतना डिस्कशन तो आपने सुन लिया, ये एंगल तो आपको क्लियर हो गए। ये है मिस्टर सेमो हर्ष जिनकी बात मैं आपको बता रहा था। यहाँ पर ये पीडीएफ आपको आपके अपलोड हो जाएगी और ये टेलीग्राम ग्रुप में मैं इंटरेक्शन करता रहता हूँ। इंस्टाग्राम पे आप मेरे साथ यहाँ पर कनेक्ट हो जाइए। और आपको अपडेट दे दूँ, आठ दिसंबर को आपका P two I batch start हो रहा है। छः दिसंबर है, दो से मतलब दो दिन रह गए। तो अगर आप सिस्टमेटिक रूप से तैयारी शुरू करना चाहते हैं तो कोर्स कंप्लीशन के साथ साथ hand holding program via mentors, doubt sessions, prelims test series, mains test series अलग से करने की जरूरत नहीं है। घर से बैठ के प्रीलिम्स की तैयारी, उसके बाद आप ऑफलाइन आना चाहेंगे, बट ऑफलाइन दिल्ली में इतना ज़्यादा खर्चा होता है, पंद्रह बीस हज़ार रुपये महीना, बट ऐसा आपको कोई सिरदर्द नहीं रखना। यहाँ पर आपको mains residential program free of cost दिया जा रहा है, यानी कि आप studyiq कैंपस में आकर तसल्ली से केवल पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, रहना खाना पढ़ाई आपकी सब कुछ studyiq इस प्रोग्राम में ख्याल रखेगा। जैसे ही आप प्रीलिम्स क्लियर करेंगे तो इसमें सब कुछ है, इंटरव्यू तक सारे प्रोग्राम है। आपको बस study I Q dot com पर जाना है, त्यागी लाइव कोड लगाना है और you can join this program. Hindi में भी बैच अवेलेबल है अलग से। जो लोग इस बार प्रीलिम्स दे रहे हैं उनके लिए डेडिकेटेड बैच है एस आई पी प्लस, वही त्यागी लाइव कोड लगाना है। एस आई पी प्लस में मैं ही पॉलिटी पढ़ा रहा हूँ, स्टार्ट हो चुका है बैच चार दिसंबर से, तो just join in and start prelims. यानी कि साढ़े तीन हज़ार प्लस क्वेश्चंस हैं, पैंसठ क्वेश्चंस जो है इसी बैच से थे लास्ट ईयर के, जो क्वेश्चंस और एक्सप्लेनेशन से कनेक्टेड थे, जो UPSC में आए थे, जो प्रीलिम्स में आए थे। खैर, coming back to a topic, तो यूक्रेनियन ऐसा लग रहा है कि जिस जेलेंस्की का वही स्टैंड है। जेलेंस्की का कहना है कि भाई हमने तो अपना एक कानून पास किया हुआ है। कानून क्या है, चाहे मिस्टर वेलेरी कुछ भी करते रहें, लेकिन कानून ये कहता है कि यूक्रेन जो है गिव अप नहीं करेगा। तो आप कहेंगे गजब कानून है, गिव अप नहीं करेगा, कब तक नहीं करेगा? तो एक्चुअली आपको नहीं लगता जब ये कानून होगा तभी तो ईयू और यूएसए ये अदर देश खुलकर सपोर्ट करने आएंगे, नहीं तो राहत राशि आपने ले ली, पैसा हथियार आपने ले लिया और कोई मैंडेटरी आपने कंडीशंस नहीं रखी कि भाई हम हार नहीं मानेंगे और हम पीस जो है यूनिलेटरली नहीं करेंगे, आपस में खुद ही नहीं कर लेंगे। भाई जब अगर दूसरों का पैसा लगा हुआ है तो जो भी होगा वो डिस्कशन से होगा, अदर पार्टीज के साथ डिस्कशन से होगा। तो ऐसे में जेलेंस्की ने कहा कि देखो हम गिव अप नहीं करने वाले हैं, हम तो ये करेंगे। अब क्या पीस यहां पर पॉसिबल है?
देखिए, पीस केवल इस कंडीशन पर पॉसिबल हो सकता है, जैसा भी लग रहा है कि क्रीमिया तो Russia देगा नहीं, ठीक। और जो डोनास्क रीजन है, लुहांस्क जो रीजन है, जिसको हम डोनबास रीजन कहते हैं, तो इस रीजन पर ऑलरेडी उन्होंने कह दिया है कि एक इंडिपेंडेंट रिपब्लिक बन गया है पहले से ही, मतलब before the invasion actually these regions were having strongholds of Russian backed fighters, right. तो लेकिन यूक्रेन का क्या कहना है? यूक्रेन का कहना है कि ये सब कुछ खाली करना पड़ेगा, क्रीमिया भी खाली करना पड़ेगा, ये भी खाली करना पड़ेगा। This is what Mister Zelensky is saying. एक और बात आपको बता दूं कि यहां पर खुद US and European leaders they are not happy with military strategy of Mister Zelensky. मतलब क्या है, इनका कहना है कि मिस्टर जेलेंस्की ने अपनी फोर्सेस को ज्यादा स्प्रेड कर दिया है on multiple fronts in this area. इससे बेटर ये होता कि वो कंसंट्रेट करके मिलिट्री फोर्सेस को किसी एक एरिया में भेजते और उससे उस पूरे एरिया को विन करना शुरू करते। तो स्प्रेडिंग ये उनकी स्ट्रेटजी ठीक नहीं रही। मिस्टर जेलेंस्की का कहना है कि आपको जो सपोर्ट देना वो देते रहो, मेरा देश है वो मेरे पर छोड़ दो, कैसे मुझे करना है, क्योंकि मुझे ग्राउंड के हालात शायद बेटर पता होंगे, राइट। तो करंट ग्राउंड सिचुएशन ये है कि ये जो मैंने आपको बताया मानसून मडी एरिया जहां पर यूक्रेन की फोर्सेस भी स्टक हैं और रशियन फोर्सेस भी स्टक हैं, तो दोनों ही ट्रबलसम सीजन में और ट्रबलसम लैंडस्केप में स्टक हैं, तो कोई यहाँ पर ब्रेक थ्रू फिलहाल दिख नहीं रहा है। जेलेंस्की जी को जो सफिशिएंट मिलिट्री एड है वो मिल नहीं रही है, ठीक है। और दुनिया का फोकस इस टाइम पर किसकी साइड है? गाजा और यूक्रेन की, गाजा और इसराइल की साइड है, राइट। तो सपोर्ट जो है अब धीरे धीरे कम हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। फंड्स और वेपन्स जिसकी ज़रूरत है वो कम हो रहे हैं। इसराइल गाजा पर फोकस है, जो प्लेज उन्होंने किया था as long as it take हम आपके साथ हैं, ऐसा लग रहा है ये केवल बातें बनी रह गई हैं, अब कुछ हो नहीं रहा है। इकसठ बिलियन डॉलर का जो एड पैकेज है आज उस पर वोट होने वाली है 6 दिसंबर 2023 को। इससे पता लगेगा कि क्या होगा। लेकिन अभी जो रिपब्लिकन और डेमोक्रेट हैं उनको साथ में इस पर आना पड़ेगा। लेकिन जो रिपब्लिकन है, रिपब्लिकन का जो स्टैंड है वो ये है, we should think of US interest first. US ने ऑलरेडी कितनी जगह पर अपने हाथ डाल के they have actually burn their hand, this is not the time, क्योंकि अगर यहाँ पर इतना पैसा सप्लाई करके, हथियार सप्लाई करके और वो क्रीमिया को, डोनबास रीजन को आज़ाद नहीं करा पाए Russia से, तो वो एक और स्टैंप हो जाएगा on the decline of hegemony of US. EU भी अब रिलेक्टेंट लग रहा है। ईयू के रिलेक्टेंस का कारण मैंने बताया कि ईयू के अंदर खुद ईयू स्केप्टिसिज्म है, यानी कि आप थोड़ा ट्रेंड में पीछे जाइए, क्या चल रहा था ब्रेग्जिट में, ब्रिटेन ईयू से क्यों एग्जिट हुआ था? ब्रिटेन ने देखा कि यार 2007-2008 में जब आर्थिक संकट आए तो अब जो देश जैसे कि जिनको पिक्स नेशंस कहते हैं, Portugal, Ireland, Italy, Spain, Greece, तो इन देशों में राहत पैकेज देने के लिए यूरोपियन यूनियन के सभी देशों को साथ आना पड़ा। भाई जब आप एक परिवार का हिस्सा होते हैं और कोई एक को दिक्कत होती है तो सबको साथ आना पड़ता है, पैसा भी लगाना पड़ता है, तभी तो आप परिवार हैं। तो ईयू वो परिवार है। लेकिन यहाँ पर ब्रिटेन का कहना है कि यार दूसरा सुधर नहीं रहा है, वो खर्चा ही करे जा रहा है, जैसे ग्रीस ऑस्टेरिटी मेजर्स और रिफॉर्म्स नहीं कर रहा है, तो why Tax payers of Britain should pay for that. तो ये जो आइडिया था इसकी वजह से हमने बोरिस जॉनसन का राइज देखा, ब्रिटेन का ईयू से एग्जिट देखा। अब ऐसा ही ट्रेंड हमें कहां कहां दिख रहा है, जैसे कि रिसेंट राइज हुआ है जो मैंने आपको बताया मिस्टर गैरेट का पीवीवी जो उनकी पार्टी है, ये ये तो मिस्टर ओब्रान है हंगरी हंगरी के, तो इनका भी जो आर्गुमेंट है वो पैकेज के अगेंस्ट है, राइट। तो अब यूक्रेन जेलेंस्की तो देख रहे होंगे इनकी तरफ को कि मतलब क्या बात कर रहे हो तुम, ईयू सॉलिडारिटी का क्या हुआ, हम ईयू का पार्ट बनते इसका क्या हुआ। अब इनको इनसे मिलिए, ये है मिस्टर गैरेट जो अभी पीवी के पीवीवी के लीडर हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि क्योंकि चुनाव में इनकी पार्टी को मैक्सिमम सीट मिली है तो ये भावी प्रधानमंत्री हो सकते हैं। मुद्दा ये है, इनका ये कहना है कि ईयू जो है वो भी जिम्मेदार है यूक्रेन के क्राइसिस को फ्यूल करने के लिए। आप कहेंगे कैसे? मैं थोड़ा इनके बैकग्राउंड का एक एग्जाम्पल देता हूँ। एक्चुअली इन्होंने ये कहा कि 2014 में जो याकुनोविच यूक्रेनियन प्रेसिडेंट थे, जो कि रशिया की तरफ टिल्ट रखते थे, पुतिन की तरफ टिल्ट रखते थे, जैसे ही वो पावर से गए और उस समय क्या चल रहा था यूक्रेन में, लोग सड़कों पर थे, लोग लोगों का कहना था कि यार जो याकुनोविच हैं ये पुतिन के साथ हैं, यूक्रेन को तो ईयू के साथ अलाइन होना चाहिए, ये बातें चल रही थी। तो इनका कहना है कि ये ईयू ने ही यूक्रेन के अंदर ये क्राइसिस खड़े करे थे, जनता को भड़काया था, पैसा पहुंचाया था, मीडिया पर इन्फ्लुएंस बनाया था, जिससे कि वो जो यूएस का एजेंडा है टू एक्चुअली मतलब pose Russia as a threat, उसको वो सफलता मिल सके। लेकिन इससे इनका कहना है कि Russia is not that much enemy, क्योंकि इससे पहले ये खुद र, मतलब क्योंकि जो एमपी हैं ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है 1998 से, किस्मत इनका साथ नहीं दे रही थी, ऐसी पोजीशन में नहीं आए थे कि इनकी कोalition गवर्नमेंट में ये प्रधानमंत्री जो लीडर है लीडर की पोजीशन में आ सके, लेकिन अब वो समय इनका आ गया है। लेकिन इनका इन्होंने इससे पहले रशियन पार्लियामेंट में जाके और वहाँ पर फोटो ऑप करवा रहे थे उस समय, उसके बाद इन्होंने जो इंटरव्यू दिया था उसमें इन्होंने जो है प्रो रशिया सेंटिमेंट को शो किया था। So means things are changing there, Geert Wilders. लेकिन बा, बात यह है कि जो नीदरलैंड की पॉलिटिक्स है, जो उनकी पॉलिटी है, तो वहाँ पर कोalition गवर्नमेंट बनेगी, गठबंधन की सरकार बनेगी। तो गठबंधन में जो दूसरी पार्टी है उसकी पॉलिसी क्या है, उसके हिसाब से भी गैरेट वाइल्डर्स को मोल्ड होना पड़ सकता है। बट ये तो हमें शो हो रहा है कि भाई इनका क्या रुख है, राइट। तो he is not at all in support of providing Ukraine the essential medical essential these weapons and जो मॉनेटरी सप्लाई है उसके फेवर में नहीं है। तो कंक्लूजन हमें ये समझ में आता है कि जो जो प्रेसिडेंट जेलेंस्की हैं अभी उनकी अप्रूवल रेटिंग जो डाउन है उन्हें उस पर कुछ काम करना पड़ेगा और कुछ बीच का रास्ता निकालने पर they they need to think around finding a middle path, they can not toe the line of US और ईयू, राइट। क्योंकि नेटो जो है अल्टीमेटली जो नेटो मेंबर नेशंस हैं उनका कमिटमेंट वैसा नहीं है जैसा कि यूएस का कमिटमेंट था, राइट। दोनों बातों में फ़र्क है।
और इसराइल और हमास की फाइटिंग अभी रुक नहीं रही है, ट्रूस हुआ लेकिन फिर वो ट्रूस ब्रेक हो गया। तो इससे भी जेलेंस्की को सोचना चाहिए कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जो है वो इम्पैक्ट करेगी alignment of partners which Ukraine was having previously. तो मिडिल ईस्ट भी काफ़ी कुछ तय कर रहा है, राइट। तो रही बात अपने जनरल की, तो, तो जो फोर्सेस का सेंटिमेंट है उसको भी साथ लेकर चलना पड़ेगा, वही एक लीडर होता है। लेकिन हाँ ये बात सही है, मतलब बीइंग अ प्रेसिडेंट, कि अगर उनका कोई मिलिट्री लीडर उनको बाईपास कर रहा है, इंटरव्यू दे रहा है और कह रहा है कि भाई अब कोई रास्ता निकल नहीं रहा और उसकी वजह से जो राहत पैकेज यूक्रेन को मिलने वाला था वो दिक्कत में आ रहा है, तो ऐसे में जो जेलेंस्की का स्टैंड है वो तो ठीक लग रहा है, पॉलिटिकली करेक्ट है अपने हिसाब से। Now rise of right in Europe tussle in Middle East is and Middle East is denting the broad alignment in international politics. यही तो एग्जैक्टली हो रहा है अभी, राइट, इसी पर तो हमने डिस्कस किया है। तो I think आपको यहाँ पर क्लैरिटी मिली होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।